हम सिख रहे हैं कुछ नई vocabulary अब बारी है word number 21 की मिलकर पढ़ते हैं hoard meaning store money or valued things यानि पैसे को या फिर कीमती अश्या को या किसी भी चीज को जब जमा किया जाता है तो उस अमल को hoard करना कहते है sentence the squirrel hoarded many nuts in its tiny mouth to carry them to her home यानि गुलहरी ने बहुत सी गिरियों को अपने चोटे से मूँ में जमा किया ताके उन्हें अपने घर तक लिजा सके word number 22 solitude meaning a lonely person or place यानि कोई अकेला शाख्स या फिर कोई वीरान जगा sentence he fills his solitude by reading mystery novels यानि वो अपने अकेले पन को दूर करने के लिए जासूसी novels पड़ता है word number 23 disintegration disintegration meaning losing strength or breaking into pieces यानि किसी चीज़ का कमजोर पर जाना या फिर टुक्रों में तूट जाना sentence the cliff at the coast disintegrated under the effect of the waves from the sea यानि समंदर की लहरों के असर की वज़ा से साहिल पर मौजूद चिटान तूटी गई या फिर तूट गई या बिखर गई या फिर इसे यूंगी कहा जा सकता है कि वो तोड फोड का शिकार हो गई word number 24 prejudice meaning opinion not based on reason or experience या बगएर किसी वज़ा के या तहकी के या फिर किसी तजर्बे के किसी के मुताले कोई राए काइम कर लेना यानि पहले से ही जहन में कोई बात किसी के खिलाफ बिठा लेना इसे तास्थ भी कहा जाता है sentence you will have to leave aside your prejudice to give peace a chance यानि आपको अपने तासुप को एक तरफ रखना होगा अमन को एक मौका देने के लिए word number 25 futile meaning useless यानि बेकार sentence all the efforts made to clean the city would be futile unless the allocated funds are used honestly यानि जब तक दिये गए funds को या रखम को इमानदारी के साथ इस्तमाल नहीं किया जाएगा तो शहर को साफ करने की तमाम तर कोशिश जो है वो बेकार जाएंगी यानि उनका कोई फाइदा नहीं होगा word number 26 nomenclature nomenclature meaning system of names for things for example in the field of science यानि चीजों को जब मुख्तलिफ किसम के नाम दिये जाते हैं और उनके फेरिस्ते वगईरा बनाई जाती हैं तो ये जो सारा system होता है जैसे के science के field में इस तरह से चीजों के नाम रखे जाते हैं तो उसे nomenclature कहा जाता है sentence all plants and animals have special names in the scientific nomenclature यानि science की nomenclature में या फिर science में जो नामों की फेरिस्ती बनाई जाती हैं उसमें तमाम पौदों और जानवरों के खास नाम होते हैं और इन नामों को scientific names भी कहा जाता है word number 27 flamboyant meaning a person or behavior that attracts attention यानि किसी शाख्स का हो लिया या उसका आमल जो के बहुत शोख हो यानि के वो दूसरों की तवज़ा हासल कर सके sentence birds of paradise in Africa have flamboyant feathers इस जुमले में खास किसम के परिंदों का जिक्र हो रहा है जो के अफरीका में पाई जाते हैं जिने birds of paradise या फिर जन्नत के परिंदों का title दिया गया है तो उन से मतालिक के कहा जा रहा है कि birds of paradise जो के अफरीका में मौझूद हैं उनके पर जो हैं वो बहुत शोख होते हैं यानि मुखतलिफ रंगों के होते हैं खासे अजीबों गरीब किसम की शकलों के पर होते हैं यानि आम तोर से परिंदों के परों से उनके पर जो हैं वो खासे रंगीन और मुन्फरत किसम के होते हैं शायद इसलिए उन्हें birds of paradise कहा जाता है यानि एक तरह का ये इदारा होता है जिसमें बेमार लोगों की देख बाल के लिए उन्हें रखा जाता है sentence he was shifted to a hospice to recover from TB यानि TB के मर्ज से बहाल होने के लिए उसे एक hospice यानि इदारे में भेज दिया गया word number 29 vaulted meaning an arched roof over a hall, room, etc arched roof से मराद है गंबद नुमा च्छत यानि जो गोलाई की शकल में होती है तो किसी भी बड़े hall या कमरी की च्छत जब इस तरह से होती है तो उसे vaulted roof कहा जाता है sentence, they had to pass through a vaulted passage to enter the great hall यानि उन्हें एक गंबद नुमा रहदारी से या रास्ते से गुजरना पड़ा उस बड़े hall में दाखिल होने से पहले या फिर उस बड़े hall में दाखिल होने के लिए उन्हें एक गंबद नुमा च्छत वाले रास्ते से गुजरना पड़ा word number 30, intricate meaning very complicated or detailed network or pattern यानि बहुत ही पेचीदा और बहुत ही बारीक या तफसील में बनाया गया कोई निजाम होता है या किसी चीज़ का जैसे जाल सा बचाया जाता है या कोई नक्षो निगार वगरा होता है यानि कोई design वगरा जो के बहुत ही बारीक और घना सा बना हो तो उसके लिए intricate का लफस इस्तमाल होता है sentence the old city had an intricate network of roads and alleys यानि पुराने शहर में सडकों और गल्यों का एक बहुत ही गुझान या फिर पेचीदा जाल बिचा है या एक नजाम है तो यह थे चंद और नए अलफास अब इससे आगे के अलफास को हम अगली वीडियो में study करेंगे आप इस वीडियो को replay कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने समझने और लिखकर practice करने की कोशिश जारी रखिए